नमस्कार, कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, आज हम जानकारियाँ लेकर आए हैं हमारे खान पान के बारे में कि खान पान में कौन कौन सी चीज़ें शामिल होनी चाहिए और हमारी डाइट कितनी हेल्दी होनी चाहिए, हमारा खान पान कितना स्वस्थ होना चाहिए, क्योंकि हम तो ठहरे लापरवाह और ख़ास तौर से हमारी बहनें और मैं खुद भी, हम अपने आहार के बारे में ध्यान नहीं देते, लेकिन हम तो सजग हैं, हमारा दूरदर्शन परिवार सजग है, हमारे डॉक्टर सजग हैं और हमारी सरकार भी सजग है। और इसी बात को महत्व देते हुए उन्होंने पोषण पोषण पर सप्ताह मनाए जाने की, पोषण की जानकारियों के बारे में सप्ताह मनाए जाने की शुरुआत की थी, पर अब उसको पोषण की जानकारियों से जुड़े महीने पर, ये पूरा सितंबर का महीना पोषण से जुड़ी जानकारियाँ देने और उसकी जागरूकता के लिए मनाया जा रहा है। और इससे जुड़ी बातें अगर आप जानना चाहते हैं तो हम आपको बता दें कि हमारे पास एक्सपर्ट विशेषज्ञ मौजूद हैं और नंबर जैसे कि आप जानते हैं हमेशा हमसे संपर्क करने के लिए जो नंबर आप डायल करते हैं वही नंबर फिर से डायल करना है, एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन नौ चार एक आठ। नंबर फिर से बताना चाहेंगे one eight zero zero two three three nine four one eight पर आप हमें जल्दी से फ़ोन कर सकते हैं और जानकारियाँ ले सकते हैं। हमारे पास विशेषज्ञ के रूप में मौजूद हैं डॉक्टर निधि पांडे, तो उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार मैम, बहुत बहुत स्वागत है हमारे दर्शकों की ओर से भी और दूरदर्शन परिवार की ओर से भी। आप हमें बताएं, अब जैसे कि दर्शक नंबर उन्हें मैंने बता दिया है, वो लगातार फ़ोन करेंगे अपने खान पान को लेकर, अपनी डाइट को लेकर, फैमिली मेम्बर्स की डाइट को लेकर आपसे प्रश्न पूछा जाएगा।
जी।
पर उसके पहले मैं जान लेना चाहती हूँ और दर्शकों को हम बताना चाहेंगे, जैसा कि मैंने अभी संक्षिप्त रूप में उन्हें बताया कि सरकार भी इस बात को लेकर चिंतित है कि लोग अपने खान पान को लेकर गंभीर नहीं हैं, इसे गंभीरता से नहीं ले रहे हैं। तो आखिर पोषण सुरक्षा ये जो मंथ महीना मना रहे हैं उसके पीछे क्या कारण है?
अ, पोषण महीना मनाने का जो कारण है वो ये है कि हर कोई अपने स्वास्थ्य को लेके सजग हो।
हम्म।
मेडिकल एक्सपेंडिचर्स जो हैं, दवाइयों पे हमारे खर्चे हैं, हॉस्पिटल ट्रीटमेंट में जो हमारे खर्चे हैं, वहाँ खर्चा ना हो करके आप जो खा रहे हैं, जो आप अपने शरीर में डाल रहे हैं, जिससे आप अगले 15-20 साल तक के लिए प्रोडक्टिव रहेंगे, उस इन्वेस्टमेंट को आप बढ़ाएं।
जी। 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 हम्म।
तो ये जब तक सरकार बहुत बड़े स्केल पे अवेयरनेस नहीं करेगी तब तक लोग इसको लेके सजग नहीं होंगे।
हम्म। जी।
और मेरे ख्याल से आहार एवं पोषण विशेषज्ञ भी ऑल ओवर इंडिया जहाँ जिस भी जगह पे हैं, हर कोई ये एफर्ट कर रहा है कि भाई हर छोटे से छोटी बात को हम एम्फेसिस दे के बताएं कि ये चीज़ ज़रूरी है, इसको कीजिए।
जी। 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 जी मैम, हम आपको रोकना चाहेंगे। देखिए दर्शक आपसे जुड़ना चाह रहे हैं, हम उनसे संपर्क करते हैं।
जी।
हेलो, हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, कौन बोल रहे हैं?
नमस्कार, मैं करेली छोटी धमतरी से निर्मल कुमार साहू।
निर्मल जी, क्या सवाल है आपका, बताइए।
आ, मेरा सवाल ये है, डॉक्टर दीदी को नमस्कार। नमस्कार डॉक्टर दीदी।
जी नमस्कार।
नमस्ते बता रही हैं वो, जवाब दे रही हैं आपकी नमस्ते का।
हाँ मे, मे, मेरा सवाल ये है कि अभी कोविड का दौर चल रहा है तो हम टीकाकरण के साथ साथ खान पान पर किस तरह का ध्यान दें और किस तरह का खान पान रखें?
हम्म। बहुत अच्छा सवाल है।
जी अ, टीकाकरण के साथ अ, एक चीज़ तो ख़ैर पहले भी काफ़ी हद तक बताई जा रही है कि जब आप टीकाकरण के लिए जाते हैं तब खाली पेट ना जाएँ, कुछ ना कुछ खा के ज़रूर जाएँ। अ, उसके बाद कम से कम अ, 2 दिन तक आप पर्याप्त मात्रा में नींद लें, पर्याप्त मात्रा में रेस्ट लें। अब हम खान-पान की बात करते हैं तो थोड़ा-सा अ, क्योंकि बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है, तबीयत ठीक नहीं है, ऐसी वाली फीलिंग आती है, तो नॉर्मल भूख से हल्का-सा ज़्यादा खाना खाइए। अ, यदि आपको किसी तरह की कोई एलर्जी है कच्ची चीज़ों से, ठंडी चीज़ों से, तो उन चीज़ों को अवॉइड कीजिए। प्रोटीन्स पे बार-बार हर अ, न्यूट्रिशन वीक में हर बार एम्फेसिस दिया जाता है कि प्रोटीन ज़्यादा लीजिए। प्रोटीन ज़्यादा लेने से ज़्यादा हितकर मेरे हिसाब से ये है कि आप बैलेंस डाइट में प्रोटीन ज़रूर शामिल करें। जैसे यदि आप दाल एक को एक अभिन्न अंग मानते हैं थाली का, तो वो आपके थाली में सुबह और शाम ज़रूर आना चाहिए। दाल की डाइजेस्टिबिलिटी बढ़ाने के लिए आप उसमें नींबू डाल दीजिए। गरम दाल में नींबू रहेगा तो वो गले में खराश भी नहीं करेगा। इसके अलावा फलों का समावेश सुबह के समय कीजिए जिससे गला खराब ना हो। और अ, मेरे ख्याल से टीके के बाद रेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। हम सब खान-पान पे तो ध्यान देते हैं लेकिन रेस्ट को अंडरमाइन कर देते हैं। तो जो आपका सोने का समय है उससे आधा पौन घंटा, 1 घंटा यदि आप पहले सो सकते हैं तो ये बॉडी में वेयर एंड टेयर और रिपेयर बहुत अच्छे से करता है। तो इन चीज़ों का ध्यान यदि हम रखते हैं तो काफ़ी अच्छा रहेगा।
खान-पान के साथ ही नींद का भी ध्यान रखना है।
जी।
तो चलिए इसके पहले कि अगला फ़ोन आए, मैं आपसे जानना चाहूँगी, हम एज वाइज उम्र के अनुसार आपसे जानना चाहेंगे, एक छोटे बच्चे से लेके बल्कि न्यू बॉर्न बेबी यानी कि नवजात शिशु, जब बच्चे का जन्म होता है तब से लेके, और बल्कि वो भी क्यों, जब वो माँ के गर्भ में है तब से हम जानेंगे कि कैसे एक गर्भवती महिला का आहार कैसा होना चाहिए और बच्चा जब जन्म लेता है तो छः महीने तक उसका क्या आहार होना चाहिए।
जी। जी। अ, देखिए महिला जो है वो एक परिवार की धुरी है, अपने खुद के परिवार की जहाँ वो एक बच्चे को जन्म देती है और उस पूरे परिवार की जहाँ पे वो चीज़ों को मैनेज कर रही है।
जी।
तो हर महिला का हीमोग्लोबिन लेवल अच्छा रहना बहुत ज़रूरी है। लोहे की कढ़ाई में सब्ज़ी बनाइए, थोड़ी सी गंदी दिखेगी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सब्ज़ी का न्यूट्रिशन ऑप्टिमम रहेगा।
जी।
अ, यदि आप लोहे की कढ़ाई में नहीं बना पा रहे हैं सब्ज़ी और यदि आपके आंगनवाड़ी कार्यकर्ता आपको आयरन फॉलिक एसिड सप्लीमेंट्स दे रहे हैं तो प्लीज़ उन दवाइयों को समय से ज़रूर लीजिए।
जी। हम्म, हम्म।
अ, इन दवाइयों की वजह से हल्का सा कॉन्स्टिपेशन भी होता है।
मैम, मेरे सवाल को मैं रोकना चाह रही हूँ क्योंकि दर्शकों को मैं समय देना चाह रही हूँ, उनसे संपर्क करते हैं।
जी।
हेलो, हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, कौन बोल रहे हैं?
जी नमस्कार, मैं भगत राम पटेल बोल रहा हूँ, घुटकू बिलासपुर छत्तीसगढ़ से।
अच्छा, बताइए क्या सवाल है आपका?
सबसे पहले तो डॉक्टर साहिबा को नमस्कार।
जी नमस्कार।
मेरे पास दो प्रश्न हैं।
जी।
हम्म।
एक प्रश्न तो ये है कि गर्भवती महिला जिनको खान पान में किस तरह से किस तरह से अपना खान पान को रखना चाहिए जिससे बच्चे जो है उनका भी पोषण पूरा हो और स्वयं का पोषण जो हो।
हम्म।
और दूसरा प्रश्न मेरा ये है कि छोटे बच्चे हैं तो पंद्रह साल तक के अठारह साल तक के जैसे पंद्रह साल से पहले उनका पोषण किस तरह से किया जाए जिससे उनका शरीर भी अच्छा रहे और किसी भी तरह से उनको नुकसान भी शरीर उनका ना हो।
हम्म। जी।
चलिए, ये तो अच्छा है, आप ही के क्वेश्चन को बढ़ा दिया है इन्होंने।
मेरे प्रश्न जी।
जब हम गर्भवती महिला की बात करते हैं, जैसा कि मैंने बताया कि लोहे की कढ़ाई में खाना बनना ज़रूरी है, आयरन फॉलिक एसिड की यदि टैबलेट्स मिलती हैं तो वो आपको समय समय पे लेना ज़रूरी है।
हम्म।
यदि उससे कब्ज़ होता है तो अपने डॉक्टर से परामर्श लेके उसके लिए क्या कर सकते हैं उसका उपाय कीजिए। धूप में ज़रूर बैठिए, इस चीज़ को हम नहीं वैल्यू करते क्योंकि हमारे भारत देश में धूप बहुत ज़्यादा अवेलेबल होती है।
हम्म।
धूप में बैठना कम से कम आधे से पौन घंटे तक के लिए ये हर इंसान के लिए ज़रूरी है, लेकिन गर्भवती महिला के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी।
तो यदि वो धूप में बैठेगी तो उनकी हड्डियाँ मजबूत होंगी, जो बच्चा अंदर पनप रहा है उसकी हड्डियाँ मजबूत होंगी, तो बोन डिफॉर्मिटीज़ जो हैं वो बच्चे में नहीं आती हैं।
हम्म हम्म। जी।
तो ये हैं कुछ बेसिक्स। बाकी प्रोटीन्स में जितने भी वेजिटेरियन सोर्सेज ऑफ प्रोटीन हैं ये बहुत अच्छे सोर्सेज हैं, इसका अब्जॉर्प्शन बहुत अच्छा है। तो दाल सुबह दोपहर शाम तीन बार आनी चाहिए, यदि दो बार लेते हैं तो कम से कम डेढ़ पौने दो कटोरी दाल एक बार में, क्योंकि प्रेग्नेंट महिला का भूख का जो स्टेटस रहता है वो औरों से थोड़ा सा ज़्यादा रहता है।
ज़्यादा होता है।
जब भी भूख लगे खाएं, प्लीज़ इस चीज़ की चिंता मत कीजिए कि इससे वज़न बढ़ेगा, ऐसा होगा वैसा होगा।
जी।
ये चीज़ आपको अभी नौ महीने नहीं ध्यान देनी है और छः महीने तक जब तक बच्चा एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग पे है यानी स्तनपान पे है, तब भी आपको इस चीज़ पे ध्यान नहीं देना है कि क्या इससे वेट बढ़ रहा है।
जी।
आपको सिर्फ इस चीज़ पे ध्यान देना है कि आप जो चीज़ें खा रहे हैं वो ईजिली डाइजेस्टेबल हो, आप जिस समय पे खा रहे हैं और जितने पोर्शंस खा रहे हैं वो आप लिमिटेड मात्रा में लें, बहुत ज़्यादा ओवर ईट ना करें और भूख लगने पे थोड़ा सा खाया ऐसा भी ना करें।
जी। जी।
गुड़ चना हर एज ग्रुप के लिए मैं हमेशा कहती हूँ बहुत अच्छा है। यदि गुड़ नहीं पसंद है तो सिर्फ चना मुरमुरा एक बहुत अच्छा स्नैक है, इसको दिन में कम से कम दो कटोरी प्रेग्नेंट महिला को ज़रूर लेना चाहिए।
जी।
ये बात हो गई गर्भवती महिला की।
जी।
अब हम आते हैं पंद्रह से अठारह साल तक के जो बच्चे हैं, मतलब स्टार्टिंग से, तो इनमें भी आजकल ना धूप में बच्चों का रहना बहुत कम हो गया है।
जी।
बार बार एम्फेसिस इस पे इसलिए क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन ये वैल्यूड नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म
जब धूप में बच्चे नहीं रहते हैं तो ना सिर्फ उनकी इम्यूनिटी पे फ़र्क पड़ता है, सर्दी खांसी बुखार ये काफ़ी जल्दी जल्दी होता है, उनकी हाइट जितनी डेवलप होनी चाहिए उतनी नहीं होती, हर ऑर्गन की फंक्शनिंग अफेक्ट होती है, सबसे पहले ब्रेन की, तो बच्चे बहुत चिड़चिड़े से हो जाते हैं।
हम्म
तो सबसे पहली चीज़ जो हमें करना चाहिए कि सुबह उठ के तुम धूप में जाके बैठ जाओ। अभी तो स्कूल्स भी नहीं हैं चालू, तो बच्चे आराम से सुबह बैठ सकते हैं।
जी।
इसके अलावा पानी का इंटेक पे हमेशा ध्यान दीजिए, सुबह उठ के ज़्यादा पानी पिएं।
खाने के एक घंटे के बाद थोड़ा ज़्यादा पानी का इंटेक रखिए। टाइम टाइम पे बच्चों को याद दिलाइए जिससे उनकी आदत बने कि हाइड्रेशन शरीर में हो, क्योंकि अक्सर खेलते हुए हाइड्रेशन कम हो जाता है।
हुँ, हुँ। जी।
फलों का समावेश कहीं ना कहीं ज़रूर होना चाहिए। बच्चे को जो फल पसंद हैं, यदि एक या दो फल हैं तो प्लीज़ उन्हीं फलों को दीजिए।
हुँ।
हमको पूरे फल इंक्लूड करने की ज़रूरत नहीं है। जो बच्चा खा रहा है वो शौक से ज़्यादा मात्रा में खिलाइए। प्लीज़ चॉकलेट से परहेज कीजिए, ये आपके डाइजेशन को बहुत बुरी तरह अफेक्ट करता है, विटामिन्स और मिनरल्स के अब्जॉर्प्शन को काफ़ी हद तक कम कर देता है और इस वजह से हार्मोनल बैलेंस भी बिगड़ता है, क्योंकि ये प्यूबर्टी की एज है तो यहाँ पे फ्रूट्स का इंटेक ज़रूरी है और चॉकलेट का इंटेक कम करना ज़रूरी है।
जी। हुँ। जी। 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 मैम बच्चों वाली बात हम फिर से जारी रखेंगे, एक दर्शक जुड़ना चाह रहे हैं, उनसे संपर्क करते हैं।
जी।
हेलो। हेलो। हेलो।
हेलो।
जी, नमस्कार, बताइए कौन बोल रहे हैं?
जी मैं मीनाक्षी कुमारी बोल रही हूँ।
जी, कहाँ से बोल रही हैं मीनाक्षी, क्या सवाल है आपका?
मेरा देखिए मेरा हीमोग्लोबिन सात आठ है तो मतलब इसको कैसे इंक्रीज किया जाए?
फिर से बताइए अपना प्रश्न।
हीमोग्लोबिन सात आठ है।
जी, जी।
जी मीनाक्षी जी, हीमोग्लोबिन के लिए आ, खाने में लौंग का समावेश, खाने के बाद एक लौंग या दिन दिन भर में कम से कम तीन लौंग आप मुंह में चूस चूस के उसको चबा के गुटक जाइए। इसके अलावा जितनी भी साबुत दालें हैं जैसे काला चना, खड़ा मसूर, खड़ी उड़द, राजमा, छोले, लोबिया, सोयाबीन के ग्रैन्यूल्स या नगेट्स आते हैं, ये आपके खाने में दिन में एक बार ज़रूर होने चाहिए।
हुँ। हुँ।
और जब आप इनको खाते हैं तो इनको गर्म टेम्परेचर पे खाइए और ऊपर से नींबू ज़रूर ऐड कीजिए।
हुँ।
आयरन का विटामिन सी के साथ जब कॉम्बिनेशन होता है तो वो चीज़ और अच्छे से पचती है, आयरन और अच्छे से अब्जॉर्ब होता है।
जी। जी।
चॉकलेट्स यदि आपके खाने में हैं, दिनचर्या में हैं, दूध के सप्लीमेंट्स में हैं, उसको टोटली हटाइए, इससे भी आयरन लेवल बहुत तेज़ी से ऊपर आता है। नींद का समय थोड़ा सा रेगुलेट कीजिए, रात को लेट सोने के बदले थोड़ा सा जल्दी सोने की कोशिश करें और पानी का इंटेक बढ़ाइए। अक्सर हीमोग्लोबिन कम होने का कारण कॉन्स्टिपेशन या कब्ज़ भी होता है, तो कोशिश कीजिए कि जितना पानी आप पीते हैं उससे कम से कम चार या पाँच ग्लास पानी बढ़ाइए।
हुँ। हुँ।
दो लीटर पानी की बॉटलें आप मेजर करके रख लीजिए और दिन भर में उसको फिनिश करने की कोशिश कीजिए।
जी, इनको तो इनके सवाल का जवाब मिल गया। आप धूप की बात कर रही थी, तो मैंने सुना है धूप का समय सुबह का समय और कितने देर बिठा सकते हैं? आपने कहा आधा घंटा, और क्या उसका कोई तरीका है पूरे कपड़े पहन के या बच्चों को जब बहुत छोटे बच्चे होते हैं तो कपड़ा हटा के भी उन्हें धूप दिखाई जाती है, शायद ये भी बड़े बुजुर्गों को मैंने कहते सुना है कि पीलिया से बचने के लिए सुबह की हल्की धूप छोटे नवजात शिशु को भी दिखाना ज़रूरी होता है।
जी। जी, जी। जी, जी, जी।
जी।
धूप हर इंडिविजुअल के लिए जो इस धरती पे है सबके लिए ज़रूरी है। नवजात शिशु की स्किन क्योंकि बहुत पतली रहती है, इसीलिए हम चाहते हैं कि भाई उनको हम सुबह की धूप दिखाएं।
जी।
बाकी एज ग्रुप्स के लिए जब हम बात करते हैं तो मेरा हमेशा ये कहना रहता है कि सुबह की धूप अगर नहीं तो दिन भर की धूप नहीं, प्लीज़ ऐसा मत फील कीजिए।
जी। जी।
यदि आप सुबह नहीं उठ पा रहे हैं किन्हीं कारणों या सुबह आपके पास काम है तो दोपहर की धूप, ग्यारह बारह बजे के आसपास की धूप, किसी भी समय की धूप लीजिए ज़रूर, क्योंकि धूप हमारे शरीर पे लगना और उस धूप से जो शरीर हमारा विटामिन डी को सिंथेसाइज करता है वो प्रोसेस होना बहुत ज़रूरी है।
हुँ। जी। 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 जी।
तो हर एज ग्रुप के लिए ये सबसे कंपलसरी न्यूट्रिएंट है।
धूप ज़रूरी है। मैम थोड़ी देर के लिए आपको रोना, रोकना चाहेंगे, एक छोटा सा विराम लेंगे।
जी।
तो मित्रों, हमारी और आपकी बातचीत डॉक्टर निधि पांडे के साथ जारी रहेगी इस छोटे से विराम के बाद।
अरे ओ साहबा, कोरोना वायरस से बचने के कितने उपाय रे? स- स- सरदार तीन। अरे साहबा डरो मत रे, बोलो बोलो। सरदार, पहला है लोगों से दूरी बनाए रखना, बार बार साबुन से हाथ धोना या सैनिटाइज करना, और सबसे जरूरी है घर पे रहना।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें स्टेट हेल्पलाइन या 24 घंटे वाली national helpline toll free number 1075।
लापरवाही से बाहर मत फिरो, शेर हो या हीरो हो, सवाल खतरों से खेलने का नहीं, जिंदगी का है, या तो खुद का या अपनों का। कोरोना के आगे बलवान भी नहीं टिक पाएगा, पर बचने के उपाय है। समझदारी से घर में रहना, बार बार हाथ साबुन से धोना या सैनिटाइज करना।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें स्टेट हेल्पलाइन या 24 घंटे वाली national helpline toll free number 1075।
कार्यक्रम में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। राष्ट्रीय पोषण माह हम मना रहे हैं और उसी से जुड़ी जानकारियां देने के लिए हमारे खान पान, हमारी डाइट को अच्छा बनाने के बारे में जानकारियां लेकर हाजिर हैं निधि पांडे जी। तो उनसे बात करते हैं और मुझे पता चला कि हमारे दर्शक लाइन पर हैं, उनसे संपर्क करते हैं। Hello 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 hello
Hello
जी नमस्कार, कौन बोल रहे हैं आप?
हाँ, बेनीराम साहू।
जी बेनीराम जी नमस्कार, बताइए क्या सवाल है आपका?
क्या हेलो।
हाँ जी सुन रहे हैं हम, सुन पा रहे हैं आप, सवाल बताइए।
हाँ हाँ। हाँ मैडम, मेरा नाती है ना।
हम्म।
हाँ मेरा नाती है ना।
जी।
जी।
उनका आयु सात हाँ सात साल का हो चुका है और पतला दुबला है।
सात हम्म।
हाँ।
अच्छा।
जी।
तो क्या करना चाहिए कि वो अच्छा स्वस्थ हो जाए और उसके नाना खुश हो जाएं?
अ, <laughs> देखिए अ, एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ ये कि बच्चा यदि पतला-दुबला है तो ये हमारे लिए उतना कंसर्निंग नहीं होना चाहिए।
हम्म।
पर यदि बच्चा डल है अ, हिलना-डुलना ज़्यादा नहीं कर रहा, दौड़-भाग नहीं रहा है अपने साथ के बच्चों के हिसाब से, थक जा रहा है, उसे सोने में दिक्कत हो रही है, उसको कब्ज़ है, ये चिंता का विषय होना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म।
तो यदि इन चीज़ों में से कुछ नहीं है और बच्चा पतला-दुबला है तो अच्छी बात है।
हम्म।
अ, और इसके अलावा जो स्टेप्स हम इम्प्रूव कर सकते हैं, एक बहुत बेसिक खाना जो शायद हम सब ने भी हमने आपने बचपन में खाया है, दाल, चावल और घी।
घी।
तो चावल जो है ये बहुत ईज़ी ऑन डाइजेशन रहता है, इसीलिए जब हम बीमार रहते हैं तब हम खिचड़ी खाते हैं।
हम्म। जी।
तो चावल का समावेश बच्चे की डाइट में ज़रूर होना चाहिए। इसका पता लगाइए कि कहीं उसे कृमि तो नहीं है, क्योंकि यदि वर्म्स रहते हैं तो बच्चा आपके हिसाब से पर्याप्त मात्रा में खा रहा है, लेकिन उसके शरीर को लग नहीं रहा है।
हम्म। जी।
अ, इसके अलावा आप चाहें तो विटामिन डी का टेस्ट भी करवा सकते हैं।
जी।
आजकल बहुत छोटे बच्चे भी विटामिन डी डेफिशिएंट हैं। मैंने खुद 5 साल के, 6 साल के बच्चे देखे हैं जिनका विटामिन डी 6 रहता है, जबकि होना चाहिए 50।
जी। हम्म। जी।
तो इन चीज़ों पे ध्यान दिया जा सकता है।
जी, तो बेनीराम जी के सवाल का जवाब तो मिल गया कि अगर बच्चा फुर्तीला है तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, पर अगर कमज़ोर है, अगर सुस्त लगता है तो ज़रूर आपको जांच करानी चाहिए। जैसा कि मैम ने कहा, खान-पान पर थोड़ा ध्यान दीजिए तो बच्चा स्वस्थ हो जाएगा।
जी।
अ, आप बात कर रही थी और हीमोग्लोबिन की बात हमने इसके पहले की थी, तो ये एनीमिया या खून की कमी क्यों हो जाती है और किस तरह से हम इसको दूर कर सकते हैं? अपने खान-पान में ऐसी कौन सी चीज़ें बढ़ाएं जिससे खून की कमी ना हो, एनीमिक ना हो, और लड़कियां और औरतें ख़ासतौर से गर्भावस्था के दौरान महिलाओं में भी कुछ इस तरह की चीज़ें देखी जाती हैं, उनका हीमोग्लोबिन कम होता है तो बच्चे पर भी उसका असर पड़ सकता है।
जी। जी। बिल्कुल, बच्चे के ऊपर उसका बहुत असर पड़ता है। अ, प्रेगनेंसी एक ऐसा फ़ेज़ है कि यदि माँ का हीमोग्लोबिन 7 है, तो भी शरीर में से आयरन खींच के जो है अ, वो बच्चे के पास पहुँचा देता है आपका बॉडी।
जी। जी।
लेकिन आपकी बॉडी यदि लगातार आयरन में डेफिशिएंट है तो बच्चे के अंदर जो रिज़र्व आयरन हो, होना चाहिए जब वो पैदा होता है, तो वो रिज़र्व आयरन ही बहुत कम रहता है।
जी। जी। जी।
इससे बच्चे की अ, हेल्थ, चाहे मांसपेशियों का डेवलपमेंट हो, चाहे हार्ट का डेवलपमेंट हो, चाहे उसकी ओवरऑल फुर्ती वाली बात हो, ये सारी ही चीज़ें अफेक्ट होती हैं।
जी। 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 और यही चीज़ अब बड़े होते बच्चों में भी, लड़के लड़कियों में भी नज़र आ रही है, क्योंकि उनकी डाइट सही नहीं होती है, वो फास्ट फूड को ज़्यादा महत्व दे रहे हैं, शायद ये वजह है।
जी। हाँ, ये जबकि हमारे यहाँ ना इतनी सारी खाने की चीज़ें हैं, मतलब अ, एक बार आप यदि कंपैरिज़न करके देखें तो छेने की कोई भी मिठाई वर्सेस आप जब पेस्ट्री को रखते हैं, तो बच्चे बेकरी प्रोडक्ट्स चूज़ करते हैं जिसमें सोडा अधिक मात्रा में है, जिसमें ट्रांस फैट्स अधिक मात्रा में है।
जी। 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 हम्म। जी।
मतलब ये हर तरह से आपके पाचन शक्ति को कमज़ोर करता जाएँगे दिन प्रतिदिन।
जी।
इन्हीं वजह से विटामिन्स और मिनरल्स का अब्ज़ॉर्प्शन जो है वो कम हो जाता है।
जी।
आप खा, अच्छा खाना खाते हुए भी उसका पोषण अब्ज़ॉर्ब नहीं कर पाते।
नहीं कर पाते। मैम कोई दर्शक लाइन पर हैं, उनसे जुड़ जाएं।
अ, मैं जी।
हेलो। हेलो।
हम्म।
हेलो।
हाँ दीदी नमस्ते।
जी।
नमस्ते, बताइए कौन बोल रही हैं, क्या सवाल है आपका?
हाँ गीता साहू धमतरी से बोल रही हूँ।
दीपा जी, क्या सवाल है? गीता।
यही शरीर को फिटनेस रखने के लिए कब और कैसे खाना खाएँ?
हम्म।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यही होता है, इन्होंने पूछ लिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
हम्म, जी। जी।
सुबह जब आप उठते हैं तो उठ के खाली पेट चाय प्लीज़ कभी मत पीजिए, ये हर तरह से आपका पाचन तंत्र कमज़ोर करता है।
हम्म। जी। जी।
चाय नहीं तो क्या, अगला प्रश्न ये रहता है।
जी।
अ, थोड़ा सा यदि आपको एसिडिटी या घबराहट, मितली होना वगैरह चीज़ें होती हैं, सौंफ भिगो के रखिए रात में, सुबह छानकर उसका पानी पीजिए।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
हर एज ग्रुप के लोग ये कर सकते हैं, इससे आपको अंदर से बहुत तरोताज़ा फील होगा।
जी।
चाय हम इसीलिए पीते हैं ताकि थोड़ा फ्रेश हो जाएं।
जी, सुस्ती चली जाए।
इसके जी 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 थोड़ा सा भीगे हुए चने और साबुत मूंग रात भर यदि चाहें तो गर्म पानी में भिगो दीजिए और सुबह खाली पेट भीगे हुए चने, मूंग और मूंगफली, ये तीनों कुल मिला के आधी पौन कटोरी यदि हो और इसमें हल्का सा सेंधा नमक डाल के यदि आप खाते हैं तो ये भी आयरन लेवल को तेज़ी से बढ़ाने का बहुत अच्छा काम है।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
पर ये जितनी भी चीज़ें मैं बता रही हूँ इसको कम से कम 30 से 35 दिन बिना एक भी ब्रेक लिए यदि आप करते हैं तब आपको फ़र्क दिखेगा।
हम्म। हम्म। तब।
यदि आपने 3 दिन किया और आप सोचेंगे आयरन बढ़ेगा तो ऐसा नहीं होगा।
जी। जी। जी।
चाय यदि आप लेना चाहते हैं तो चाय के साथ बिस्किट बिल्कुल नहीं लेना है, चाहे वो कितना ही हाई फाइबर बिस्किट क्यों ना हो, नहीं लेंगे।
जी। हम्म, हम्म।
क्या लेंगे? भुना हुआ चना, मुरमुरा, घर में बनी हुई मठरी जो कि 15 दिन से ज़्यादा पुरानी ना हो, या मुरमुरे को ही हम हल्दी नमक के साथ जो बघार लगा लेते हैं मीठी नीम के साथ, घर का बना हुआ चिवड़ा जो अगेन 20 दिन से ज़्यादा पुराना ना हो, इस तरह की चीज़ें।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म।
चाय में शक्कर बहुत ज़्यादा ना हो, चाय को उबालिए मत।
जी।
चाय बहुत स्टेपल फूड है इसलिए मैं इतना डिस्कस कर रही हूँ इसके बारे में।
जी।
फलों में पपीता, केला, अमरूद, आंवला, ये चीज़ें कंपलसरी हैं। जब ये सीज़न में है तो ज़रूर खाइए।
जी। हम्म।
हर महिला के लिए 2 फाक पपीता और 1 केला दिन में खाना बहुत ज़रूरी है, जिससे उनकी फिटनेस रहे।
जी।
खाने में क्या खा सकते हैं? रोटी, सब्जी, दाल, चावल हम सभी जानते हैं।
हम्म।
दालें बदल बदल के लीजिए, रोज़ एक ही दाल मत लीजिए।
हम्म, हम्म। जी।
उसमें जो बघार लगाते हैं वो बदल दीजिए, कभी लहसुन का, कभी अदरक का, कभी मीठी नीम का, कभी राई, मेथी, जीरा, इस तरह से, कभी तीनों चारों चीज़ें साथ में।
हम्म। हम्म।
हींग की मात्रा हमेशा अच्छी रखिए।
जी।
दही या मठा या रायता।
जी मैम, फिर से रोकना चाह रही हूँ, दर्शक लाइन पर हैं।
जी।
हेलो। हेलो। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, कौन बोल रहे हैं?
पत्थलगांव से छेदीलाल नारंग बोल रहा हूँ।
अच्छा, छेदीलाल नारंग जी, बताइए क्या सवाल है आपका?
जी मेरी गुड़िया का उम्र है ये करीब अठारह साल।
हम्म हम्म।
जी उनका बीपी कम नहीं हो रहा है मैडम बीपी आ रहा है एक सौ अस्सी, एक सौ सत्तर, एक सौ पचहत्तर।
जी।
हम्म।
बीपी।
अ, ये टिपिकल लक्षण हो सकता है थायराइड इम्बैलेंस का।
जी।
तो थायराइड का टेस्ट करवाइए, बी ट्वेल्व का भी टेस्ट करवाइए।
हम्म।
अ, बच्ची किसी तरह के कोई स्ट्रेस में तो नहीं है पढ़ाई को लेकर के या कुछ एक बेसिक काम रहते हैं अननेसेसरी।
हाँ, करियर को लेके इस समय फोकस्ड होते हैं बच्चे तो टेंशन में ज़्यादा रहते हैं।
हाँ हाँ, और विटामिन डी का भी चेक करवाइए। वैसे मेरे हिसाब से थायराइड ऊपर नीचे हो सकता है, सबसे ज़्यादा चांसेस इसी चीज़ के हैं।
जी। जी। जो तो छेदीलाल जी, आपको विटामिन डी का टेस्ट कराना है, थायराइड का टेस्ट कराना है और बच्ची को किसी तरह का तनाव तो नहीं है ये ज़रूर जान लीजिएगा, क्योंकि इस उम्र में बच्चे बहुत तनावग्रस्त रहते हैं।
जी।
आप हमें बता रही थी कि बच्चे जब यंग बच्चों के बारे में जब बात चली है इनकी नारंग जी की, तो उनकी बेटी से लेकर ही हम ये जानना चाहेंगे कि जो बच्चे बहुत पढ़ रहे हैं, वो कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं, जो किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जी, बंद ही हो गई हैं एक तरह से सभी की, तो उन बच्चों को कैसा कैसी डाइट लेनी चाहिए कि उनका पोषण उन्हें पूरा मिलता रहे, एनर्जी मिलती रहे और वो मोटे भी ना हो।
जी। जी। और आजकल तो कोविड की वजह से फिजिकल एक्टिविटी और कम हो गई है।
और खैर थोड़े समय तक के लिए अगर थोड़े बहुत मोटे हो गए तो चलेगा, पर फिर भी उनको एनर्जी तो पूरी मिलनी चाहिए, उसके लिए कैसी डाइट होनी चाहिए?
जी। एक बहुत अच्छा फैक्ट है कि हमारा जो दिमाग है ये सिर्फ और सिर्फ ग्लूकोज पे वर्क करता है।
जी। जी।
यदि हम बच्चे के वेट को लेके उस पे तनाव डालते हैं या बच्चा खुद तनावग्रस्त है कि अरे मेरा वज़न ज़्यादा है और वो चीज़ें बंद कर देता है खाने में, जिसमें कि कार्ब्स सबसे पहले बंद होते हैं।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कार्ब्स यानी अनाज, ठीक है, अनाज से मिलने वाला कार्बोहाइड्रेट जब बंद होता है तो दिमाग चलना बंद हो जाता है।
जी। हम्म हम्म।
इसी का कंपैरिजन में यदि आप कुछ ना कुछ मीठा देते हैं पढ़ने वाले बच्चों को तो उनका दिमाग तेज़ी से चलता है।
हम्म हम्म। जी।
तो मीठा यदि आप देना चाहते हैं तो आप हलवा बना के रख सकते हैं, पंजीरी बना के रख सकते हैं जिसमें आप शक्कर या गुड़ डाल दें, उसको बच्चे दूध में डाल के ले सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
गुड़ चना बच्चों के टेबल पे हमेशा रहना चाहिए। गुड़ और मूंगफली भुनी हुई ये भी हो सकता है टेबल पे।
हम्म
चाहें तो ये मूंगफली के ऊपर बेसन की कोटिंग वाली भी घर में बनती है।
हम्म। हम्म हम्म।
इससे प्रोटीन्स, दो तरह के प्रोटीन्स बच्चों को मिल जाएंगे। तो ये हो गई एनर्जी डेंस चीज़ों की बात।
जी। हम्म हम्म।
इसके बाद आता है हाइड्रेशन।
जी।
पानी यदि कम होगा तो आप चिड़चिड़े भी होंगे, आपका दिमाग भी नहीं चलेगा, चाहे आप कितने ही इंटेलिजेंट क्यों ना हो।
हम्म हम्म।
ढाई लीटर पानी कंपलसरी है।
जी।
फिजिकल एक्टिविटी ज़रूरी है, बाहर नहीं जा सकते कोई दिक्कत नहीं है, योगा कीजिए, स्किपिंग कीजिए, कुछ नहीं तो उठक बैठक लगाइए कम से कम पचास।
जी। जी।
ये आपके थाई मसल्स को जो है वो टोन करता है।
हम्म हम्म।
थाई मसल्स सबसे स्ट्रॉन्ग मसल्स भी होती हैं और यदि एक्सरसाइज ना करें तो वीक भी हो जाती हैं।
जी। हम्म हम्म।
तो यदि आप इसको टोन करेंगे तो दिमाग आपका सही चलेगा।
जी।
और पॉस्चर पे ध्यान दीजिए, लेट के पढ़ रहे हैं, टेबल सही नहीं है, लाइट सही नहीं है, यदि आपका बैक ऐसा झुका हुआ है तो कभी भी आपका ब्रेन वर्क नहीं करेगा और हार्मोन्स भी गड़बड़ हो जाएंगे।
जी। हम्म हम्म। जी। जी, बहुत अच्छी बात। बुज़ुर्गों के लिए क्या कहना चाहेंगे?
चबा नहीं सकते तो कोई दिक्कत नहीं है, किसा हुआ सलाद लीजिए।
जी। जी।
फल नहीं खा सकते हैं उसका जूस बना के लीजिए। हालाँकि मैं जूस हमेशा प्रेफर नहीं करती हूँ, पर कुछ नहीं से कुछ अच्छा है।
हम्म, हम्म। जी। जी।
पपीता है, केला है, इस तरह की चीज़ें जो थोड़ा सा मुँह में गुलगुला के आप खा सकते हैं वो लीजिए।
जल्दी घुल जाती हैं, हाँ। हम्म, हम्म। जी।
धूप में ज़रूर बैठिए बुज़ुर्गों के लिए।
जी। जी।
यदि आप पतले कपड़े पहन सकते हैं, जैसे अक्सर कॉटन के कपड़े पहनते हैं, वो शरीर पे तेल लगा के रखिए, विटामिन डी का अब्जॉर्प्शन बहुत तेज़ी से होगा।
जी। तो वैसे पहन के बैठना। जी। मैम, बहुत सारी जानकारियाँ आपसे मिली, सारे सवालों का जवाब आपसे मिल गया, इसके लिए बहुत धन्यवाद करते हैं और ऐसे ही आपके मार्गदर्शन की आवश्यकता होगी। तब तक के लिए नमस्कार।
धन्यवाद।
तो हमारी आज की विशेषज्ञ डॉक्टर निधि पांडे की बताई हुई बातों का हम सभी पालन करेंगे और अपने आप को स्वस्थ रखेंगे। ऐसी ही जानकारियों के साथ फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए नमस्कार।